देखिए पानी चालू हो, सांप का पुआ है और ठंड जो है बहुत ज्यादा पड़ रही। स्वागत है आप सभी का मेरे इस नए ब्लॉग में। और सुबह के करीब सात बज रहा है और सात बजे ही देखिए आपको कहीं कुछ दिखाई नहीं देगा। आगे से पांच से सात मीटर भी देखिए, यहाँ से वो खंबा भी सही ढंग से नहीं दिख रहा ना इधर से, और कुहासा और बढ़ते चल रहा है। और आज पूरा दिन का काम यही है कि पापा घर पे नहीं है, पापा गाड़ी लेके कहीं गए हैं, और मेरा काम यही है कि आज पूरे दिन और रात में भी रह के खेत को पटाना है, कि क्यों क्योंकि गेहूं का पटाने का समय आ चुका है। और कुहासा देखिए बहुत ज्यादा कुहासा हो गया और धीरे धीरे कुहासा जो है बढ़ते जा रहा है। और ठंड ठंड करीब अभी का टेम्परेचर आठ डिग्री है भाई। देख लीजिए किसान कितना मेहनत करता है और एक किसान कितना मेहनत करता है, इसी से समझ जाइए। इतना यहाँ तक कि सरसों का फूल पे भी पूरा शीत गिरा हुआ है और इतना ठंड में भी काम करना पड़ता है किसान को। और देखिए आज पूरा दिन खेत में ही रहना है क्योंकि पापा घर पे नहीं है और खेत पटाने का काम मिला आज हमको। तो चलिए पूरा वीडियो एंजॉय कीजिएगा और पूरा दिन दिखाएंगे कि एक किसान कितना मेहनत करता है तब उसको जाके अनाज उपजाता है। तो चलिए आज का ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिएगा। और इधर देखिए पाइप भी लेके आ गए हैं और इधर घास रहा और इधर गेहूं का खेत है। तो सबसे पहले पाइप बिछा लेते हैं। पाइप बिछा के मोटर चालू करेंगे। मोटर चालू करने के बाद घास को पटा लेंगे और फिर घर से जाके एक छोटा पाइप लेके आएंगे तो फिर उधर का गेहूं पटाएंगे। तो वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा और वीडियो एंजॉय भी कीजिएगा। देखिए पानी चालू हो गया और करीब डेढ़ घंटा के मेहनत के बाद जाके मोटर जो है चालू हुआ है। और घर से देखिए बाल्टी में पानी भी लेके आना पड़ा और पानी जो था वो चू गया था, बनाने के बावजूद भी वो चू गया है, तो फिर से उसको मिस्त्री के दिखाना पड़ेगा। घर से जाके दोबारा पा, पानी लेके आए और तब जाके एक डेढ़ घंटा के मेहनत के बाद मोटर जो है चालू हुआ है। देखिए कितना टाइम लगता है, करीब आठ तो बज गया है और आठ बजे मोटर चालू हुआ है। तो घास पटाने के लिए शुरू कर दिया और अभी भी कुहासा आपको जो है ना पूरा कुहासा दिख रहा होगा, पूरा कुहासा चारों तरफ। और जैसे जैसे दिन चढ़ रहा है, मतलब जैसे जैसे टाइम जो है साढ़े छह बजे आए थे तो कुहासा कुछ कम था और जैसे जैसे आठ बज गया और वैसे वैसे कुहासा भी है धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है। और ठंड इतना ज्यादा, बहुत ज्यादा ठंड है। हाथ जो है मैंने अभी पानी से छुआ है मगर पानी लग रहा है कि हाथ काम ही नहीं कर रहा, पूरा हाथ जो है ठंड के कारण से ठिठुर गया है और अकड़ गया है। तो अभी ये चलते हैं दोबारा से घर पे। घर अभी भी कुहासा जो है कुछ साफ दिखाई दे रहा है मगर अब जाके सूरज भगवान जो है दिख गए हैं। और खेत में आए हुए करीब चार घंटा से भी ज्यादा हो चुका है और अभी भी कुहासा है जो आप देख सकते हैं। और अभी भी आपको इधर कोई नहीं दिखाई देगा अकेले। और सबसे अच्छा खूबसूरत ये फूल दिख रहा है, सरसों का फूल देखिए चारों तरफ खिल गया है। और उधर सामने रहा झील का पेड़। देखिए सूरज भगवान वहां है और उनका परछाई जो है पानी में यहाँ दिख रहा है। और ये लगभग खेत हो चुका है, चारों तरफ आपको इस खेत का पानी दिखेगा। और ये यहाँ तेजी से जो है पानी गिर रहा है।
वो वहाँ देखिए, वो जीउल के सामने उधर बोरिंग था, उधर से पाइप वैसे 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 और ऐसे ऐसे करते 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 इस खेत में अभी जाके पानी गिरना शुरू हो गया है। और करीब एक खेत पट चुका है और सुबह से नाश्ता भी नहीं किए थे ना खाना खाए थे, तो मम्मी अभी कॉल की है कि आके खाना खा लो, तो चलते हैं घर पे खाना खाने। और सूरज भगवान देखिए एकदम सर पे चले आ गए, एकदम ऊपर यहाँ पे आ गए सूरज भगवान। और करीब अभी साढ़े बारह बज रहा है और अभी जाके खाना मिलेगा। भाई देख लो एक किसान कितना मेहनत करता है, सुबह छः बजे साढ़े छः बजे बोरिंग पे आते थे और बारह बजे जाके अब नाश्ता मिलेगा। और चलते हैं खाना खाने, और खाना खा के जल्दी से वापस भी आना है क्योंकि यहाँ खेत में देखना भी है कि पाइप छटके ना। और देखिए वहाँ पे पानी ज़्यादा गिर रहा है, तो अभी जाके वहाँ पे पाइप भी सीधा करना पड़ेगा। तो चलते हैं वहाँ पे जल्दी से पाइप सीधा करके और जल्दी जल्दी से पाइप वहाँ पे सीधा करके और जल्दी से घर पे जा रहे हैं और खाना खा के वापस से जल्दी खेत में आएंगे। कोई क्यों खेत में नहीं दिख रहा है, क्योंकि जितने भी लोग थे उनका गेहूं का खेत पट गया था और मेरा खेत अभी तक नहीं पटा था, तो खेत पटाना बहुत जरूरी था। तो लगभग चार पांच खेत तो पहले पट चुका था, मगर दो खेत जो है बाकी रह गया था और बाकी यहाँ पे सभी खेत पट चुके हैं। देखिए वो सभी जितना खेत है ना वो सब पट चुके हैं और मेरा ही खेत जो था ना वो दो खेत रह गया था। और लगभग दो बज गया है और करीब मैं आठ घंटा से खेत में आया हूँ आया हूँ। और देखिए अभी जो है पानी जहाँ नहीं चढ़ रहा है उसको पैर से ऐसे ऐसे करके और पानी चढ़ा रहा हूँ। और जब मैं सुबह आया था तो सूरज भगवान वहां दिखे थे, उसके बाद वहां दिखे, वहां दिखे, और अभी देखिए सूरज भगवान कहाँ चले गए, अभी यहाँ चले गए। और आठ घंटा में करीब दो खेत अभी पटा है और एक खेत अभी बाकी है। तो शाम तो लगता है कि हो जाएगा और रात भी हो जाएगा। तो रात में कितना बजता है वो भी देखते हैं, दस बजता है या ग्यारह बजता है। और कंटिन्यू खेत में ही रहना है क्योंकि जो काम मिला है आज काम खत्म करके ही जाना है। और आठ घंटा से खेत में ही है सिर्फ खाना खाने के लिए और पानी लाने के लिए दो बार सिर्फ गए हैं।
बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों।
वहां पे थोड़ा सा रह गया है, देखिए वहां पे थोड़ा सा रह चुका है उधर, और उस चारों तरफ पानी हो चुका है। अभी हम जहाँ खड़ा हैं वहां थोड़ा सा पानी पानी नहीं चढ़ा है, तो इसको पैर से ऐसे ऐसे करके और पानी चढ़ाने का कोशिश कर रहे हैं। पैर से रास्ता बना देते हैं, जैसे देखिए ये यहाँ पानी रुक गया तो ऐसे करके इससे रास्ता बना देने से जल्दी पानी चढ़ता है, क्योंकि ये अभी जहाँ पानी नहीं चढ़ रहा है वो ऊंचा है, ऊंचा है इस कारण से वहाँ पे पानी नहीं चढ़ पाता है। इस कारण से वहाँ पे पैर से हटाते जाइए, पानी जो रुका रहेगा वो पानी नीचे की ओर आ जाता है। तो जल्दी से फटाफट इस काम को समाप्त करते हैं। उसके बाद दूसरे खेत में पाइप भी खोलना है और उसके बाद भी वहाँ जो है सांप का पुआ है, एक वहाँ है, एक वहाँ है, और बहुत लंबा है, करीब दोनों को जोड़ दिया जाए तो पाँच से छः फीट का होगा। और ये अभी जो, ये जो अभी सांप का पुआ दिखा है वो सांप इस कारण से घूमता है खेतों में क्योंकि उसको चूहा खाने के लिए मिलता है कि धान का खेत, धान लगा हुआ था तो कटाई हुआ था, तो धान को खाने के लिए चूहा लोग आता ही है और चूहा लोग आता ही है और चूहा को खाने के लिए ये सांप आता है। और देखिए कितना लंबा है, एक इसका भाग हम सुबह आए थे तो टूट गया था मेरे ही पैर से, एक यहाँ रह गया और एक वहाँ रह गया, और यहाँ पे इतना दूर जो है रह गया है। बाकी चारों तरफ पानी जो है वो आपको दिख रहा होगा, और वो सामने रहा जिहुल का पेड़। देखिए ठंड के मौसम में भी ये लोग जितना भी चिड़िया है, और इधर भी दो चार बैठ बैठ के ठंड में नहा रही है लोग। देखिए एक यहाँ अभी फिर से नहा रही है, आराम से डूब डूब के, कितना अच्छा लग रहा है देखने में। और सब उड़ गई, उड़ के कहाँ गए, उड़ के वापस यहीं पे बैठ गई। शाम के करीब साढ़े तीन हो, हो गया है और ये खेत पूरा पट चुका है, पूरा आपको चारों तरफ पानी ही पानी दिखेगा इस खेत में। तो और उस खेत में पहले तो क्या करना है, इस पाइप मोटर जाके बंद करेंगे और इस पाइप जो लगा हुआ है इसमें पानी निकालेंगे। उसके बाद ये पाइप उस ऊपर वाले खेत पे कर देंगे। और सूरज भगवान देखिए यहाँ से स्टार्ट हुआ था, यहाँ गए, यहाँ गए, यहाँ गए और अब जो है यहाँ आ चुके हैं। और ठंड जो है धीरे धीरे बढ़ गया है क्योंकि पछुआ हवा चल रहा है तो ठंड ज़्यादा लग रहा है। तो तीन हो गया है, करीब दस घंटा से ज़्यादा हो चुका है हमको खेत में आए हुए, और अभी भी खेत में ही है हम। और रात में कितना टाइम लगता है वो भी दिखेंगे। देखिए उधर जो है पाइप समेट के रख दिए और इस वहाँ जो आगे लगा हुआ था पाइप उसको यहाँ कर दिए। अभी जो है दो पाइप था, दो पाइप एक मुंह पे लगा हुआ था जो आगे था, उस पाइप को आगे आके लगा दिए, और एक पाइप वहाँ था जिसको समेट के और वहाँ रख दिए। और इस पाइप को अब लेके चलते हैं घर। और कम से कम एक कट्ठा ले खेत, एक कट्ठा तक इस खेत में खेत पड़ चुका है, क्योंकि जितना देर भी लगेगा खेत में रह के खेत पटाना है। और एक किसान कितना मेहनत करता है वो जरूर आप सभी देखिएगा कि कितना किसान लोग मेहनत करता है। शहद बनाने के लिए मधुमक्खी लोग जो है सरसों के फूल का रस चूस रहा है। और देखिए ये फील आपको गांव में ही मिल सकता है और बहुत सारा है, और आराम से बैठ बैठ के इतना अच्छा कर रहा है ना, भिन्न टाइप का बहुत अच्छा लग रहा है। और जितने भी फूल है आप सभी पे उसको देख सकते हैं मधुमक्खी लगा हुआ। देखिए एक तो पास में आ गया एकदम पूरा पास में है।
दिख रहा पूरा कुहासा हो गया और हम इधर है और पूरा मुंह से भाप दे रहा, बहुत ठंड है भाई। और अभी हम जा रहे हैं घर पे और देख लीजिए पूरा क्या चारों तरफ आपको अंधेरा दिखेगा, एयरफोर्स का लाइट भी नहीं दिख रहा, सामने से 10-5 मीटर भी नहीं दिखाई दे रहा। और ठंड जो है बहुत ज्यादा पड़ गया। अब हम मुंह से बोल रहे हैं और करीब अभी तेरह घंटा हो गया, तेरह घंटा से रेगुलर हम खेत में हैं और अब जाके अब हिम्मत नहीं कर रहा भाई, अब जा रहे हैं घर पे क्योंकि ठंड जब बहुत ज्यादा लग रहा है। हम इतना ज्यादा बोल रहे हैं कि मुंह से भी भाप निकल रहा है। तो चलते हैं जल्दी से घर पे क्योंकि फोन भी ज्यादा चार्ज नहीं है, फोन मात्र पाँच परसेंट चार्ज है। रात के करीब आठ बज रहा है और आप सभी ने देखा कि एक किसान कितना मेहनत करता है और लगातार बारह घंटा, रेगुलर बारह घंटा हम खेत में रहे। आधा घंटा के लिए घर पे आए होंगे सिर्फ खाना खाने और ट्राउजर पहनने के लिए, बाकी लगातार जो है बारह घंटा हम खेत में बिताए। और एक किसान कितना मेहनत करता है आप सभी को मैंने दिखाया। तो जरूर कमेंट करके बताइएगा कि आप सभी को आज का ब्लॉग कैसा लगा, जरूर कमेंट कीजिएगा। अगर चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम एंड गुड नाइट।